विल्कम टो बाय स्कॉलर तो यह कंटिनियूशन है लास्ट जो डिसकेसन था इस रिलेट्टुट टू इंजाइम काइनेटिक्स अब यह पार्ट टू में हम प्रिवेसर कोश्चन जैसे मैंने बताया था प्रिवेसर कोश्चन सौल्ब करूंगा तो लास्ट क्लास में मैंने आ 2024 में दो नंबर का कोश्चन एक नंबर का कोश्चन हो कितना आसान कंसेप्ट है पहले उसको समझिए और आप खुद से अनलाइज करना कि देखो अगर इस तरह का कोश्चन पूछा जा रहा है इस बार तो प्रोबिलिटीज देर कि नेक्स बार उसे से में स्क्यू भी ले चलब करना है इसका अपको कॉन पूफस्ट हो जाएगा टीग तो यह सबढ़े आप देखिए माईकिलीज मेंटेन wr लृथ अथि City देशल फेली फैशन पहले आप क्या कर दो यह जो ने में यानित कुछ जो जो Wickalis यहां पर माहिक्लिस्स मेंटेंटेंट कैसें तब पहले माइक्लिस्स मेंटेंटेंटेंट है लिख लिख लेज़े है यह रहा है अब को माants का मैंने लिख अब बताया क mercic SUV निकालना है क्या करना है लिख दीजिए الفéoरा है वी इसी कि था इसान दीखी अब भी मैक्स यहां पर आगए नीचे अब क्या करना है अब क्या बता है सब्स्रेट कंचेंट्रेशन 15 टाइम सबकें बढ़े बिठा दीजिए सब्सक्राइब यहाँ पर देखिए इसका जो बैलू है क्या है सबस्टेट कर यहां पर रख दिया मैं यहां पर फिप्टीन के रख दिया निच डिवाइड कर दीजिए के प्लस फिप्टीन के कि फिप्टीन के बाइड के के काटी आप फिप्टीन बाइड बिठाईए आएगा यहां पर पुछा गया थ्री डेसिमल तक इसको रांड आप करके आएगा अगर आप जिरो पॉंट नाइन थी भी लिख दे तब भी करेक्ट होगा यहां पर देखें तो यह इसको नाइन फो इसमें खाली आपको अगर यह इक्वेशन पता है जैसे मैंने यहां पर भी मेंचन किया अगर यह तुमको इक्वेशन पता है यह तो यह प्लास तो यह आप गया यह आप क्रोस्चेक कर लिए और बताईए आगर यह डिफिकल्ट लगा आपको आप जो जानते हैं आप अब यह नो लोगने ुक्ति और इक्वेशन परियों Echo आप अपर सकाविका करेंगों दूसरा चीज युणिट केबार में यहां पर युणिट था नहीं तो तो च्काफ्टेक्ट दो पता और जो जानते हैं और आपको निकालने के लिए बोला यहां पर, दॉम에को वैश बादा ओ, आब यह निकालने के लिए बोला है और यह आपको पता है, क्या पता है, क्या निकालना है, इन दोनों को परलल इलिख लिए, एंसर आपका आ जाएगा, क्या था, इस्सक्वेस्ट्यन में कुछ नहीं था, नेक्स्ट आई एक ब्लक्स क्वेतिस पुछा गया है। यसे सब्सक्राइब करेक्ड-दिशति लगतल सक्राइब इसी को आप फॉलो कीजिए बाहर कहीं नहीं जाना है तो आप अपने हिसाब से भी बना लीजिए आंद कॉम्पटी इनिशन में मैंने पर्टिकुलर इंपरिसाइज क्या किया था एंजाइम सब्स्टेट इनिविटर कॉंपलेक्स बनता है इंजाइम सब्स्टेट कॉंपलेक्स के साथ इनिविटर वैंड करता है तो बापर सब्सक्राइब इसको डूंड इसको नहीं प्रीपे कोंपलेक्स बाइन दो पहला पॉइंट वही था कि भाई यह किसके साथ इसको सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट एक एंसर आ गया अब आप जैसे फिर से दो परामेटर बता है था क्या होता है कि यहां पर पूछा गया है तो बी और सी आपका अब देखिए पहला 2024 में दो कोश्चेन पुछा एक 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 से बीटी में आपका सब्सक्राइब कोश्चन पुछ ले यहां पर मस्यों दो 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 नंबर का अब देख सकता आप एक कोश्चन करते कितना रैंक बूश्ट कर सकते अपना सेम अब 2023 में देखते हैं 23 bt में कुछ पूछा गया क्या देखी यह पर पूछा गया है कि एन जाइम एन जाइम एन जाइम एक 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 बाया केमिल बाया केमिकल रियाक्शन प्रमेट वीट के कट इस गल तो 500 सेकंगिंए इनिसल रियाक्शन वेलर्सिटी वीट इस अगल तो 10 मैंक्रो मॉलर पर सेगे इनवर्स एक टॉटल एन जानते हैं आम जानते हैं क्या मैंकलिस मेंटें इकविएशन बीमाक्स साफशेट कंचेटरिशन दूसरा है के कैट हम लोग क्या जाते और क्या जाते टान वह नामबर यहां पर पर की कैट के बारे में पूछा है ना के कैट तो के कैट इसकल टो वीमैक्स बाइट टूटाल एंसाइम कंचेटरिशन अब फट से देखिए इसी के आसपास अब हम क्या जानते यह हो गया आप दूसरा पाट क्या होगा कि भाई कोस्चन में क्या क्या इंफर्मेशन है को यह तो मैं लिख के बता रहा हूं आप पॉस करके पहले कोसिस करना फिर आप इसको सॉल्यूशन देखना फिर आपको समझ में बहुत प्रतिरी दर्फिस आएगा देखिए क्या क्या लिखा गया है यहां पर पूछा क्या है कि भाई के कैट जो है वह सब्सक्राइक से पिर स्काइब जो बीजीरो है भी नॉट में सब्सक्राइब एससे को लिख रहा है और यूट का ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि किस पूछा गया माइक्रो मोलर में पूछा गया है तो कन्प्यूजन होने के लिए चांसेस देखे रखा है तो आप थोड़ा देखना है यूनिट के ऊपर थेयन देना जैसे मैंने बताया कि यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका जो एंसर है किसमें पूछा गया है यह भी देखने देखना पड़ेगा अब कि निकालने के लिए बोला है simple हम क्या करेंगे है अब आराम से दीखिए अब क्या करेंगे कि हम जानते हैं कि आपका जो भी-मैक्स हैं अगर यहाँ से कि यह लिए करे लिए सकता है यह माइकली स्मेंटोरी निकलेगा इस निकलेगा इसमें तो के अफिए जो पाइए पार्ड हैं इसमें dimension जानते हैं सबखें high right ये जानते यह जानते हैं और हम जानते हैं भी मैंस bahin भी मैंस के बारे में नहीं जानते केम के बारे में जौन कि वारन है इंपर्मेशन है तो यहां कहला से निकल जञाएगा यहांपर टूटल इंजयें में से निसलैंग संद पाइगा आ है हम पहले क्या करता था Props निकल है क्या लेंगे तर बा जूट बढ़िए इनकुट निकाल लिए क्या करना है इसको केक एट कितना है केकाट है 500 इंवर्स और इंडाइन टोटल कंजे शनर थर्टी नैनोमोलर और यह रहां सेटन इंवर्स इसका इनिट हो जाएगा तो 1523123 थीक है कोई दिक्क्र नहीं नानो मॉलर सेकंड इन्वर्स इसका येनिट हो जाएगा अब भी मैक्स आ गया यहां पर भी मैक्स हो गया अब हम क्या करेंगे अब एक्विशन देखते हैं इक्विशन क्या है दिनॉट इसकल टो भी मैक्स सब्सेट कंसेंट्रेशन सब्सेट कंसेंट्रेशन क्या है 40 माइक्रो मॉलर 40 इंट्रो माइनस सिक्स के कितना केंडा है क्या माइक्रो मॉलर में के निकालना को रख दीजिये असी रखा है प्ला सब्सेट कंसेंट्रेशन है यह भी रख रख दीजिए उस तरब करेंगे तहाराम से दीजाएगा तो देखिए यह 10 दोर माइना सिक्स चला गया ठीक है अब बचा है दस एक जीरो हटा देता हूं मैं अब क्या करेंगे इसको इस तरब लेके आजेंगे जैसे क्रॉस मॉल्टिप्लाइग करते हैं तो हम क्या करेंगे क यह प्लास सबस्टेट कंशेंट्रेशन 40 इंटो 15 जो आपका 00 है यह आगया आपका अब नेक्स टेप में और और देखिए आप लिख सकते हैं यह मैं डिटेल्स बता रहा हूं आप अराम से फट से कर लेंगा इसको दिखकर नहीं होगा आप देखिए यह जो क्येम है क्येम कैसे लिख सकता है यह मल्टिप्लाइब माइनास से माइनास से करेंगे आप अगर तो केम आ जाएगा तो ही करते हैं देखिए बहुत लेम प्रॉसेस ब्लाइंटली मैं दिमाग नहीं लगा रहा हूं क्योंकि क्याल्कुलेशन में गलती हो जाएगा फिर एक्जामाल में ऐस दिमाग काम नहीं करता इसका अगर मल्टिप्लाइब करेंगे तो इसका एंसर आएगा 60 इंटू दूदर माइनस 6 कैसे 15 इंटू 4 60 और यह 10 दूदर माइनास 9 से एक दो तीन हटा दीजी 10 दूदर माइनस 6 हो जाएगा अब देखिए क्यों माइनस 6 पर लाया किम माइक्रो मो यह माइक्रो मोलर में है तो 60 माइक्रो मोलर है ना तो 20 माइक्रो मोलर यह होगा आपका का एम का देलो कैसे निकाला मैंने फिर से दीखिए हम मैं मैं जानता हूं यह एक्वेशन बी-nought इस इकल्ट बी-max बई-substrict कंसेंट्रेशन बैं प्लस और मैं जानता हूं तरन आपर के सब्सक्राइब निकालना है क्या प्रविम्ध काल निकाल ना है तो मैंने पहले क्या कि अभी मैक्स निकालना है क्योंकि यहां पर भी मैक्स चाहिए इस एक्वैसन पर फिर फ्रिटी सब्सक्राइब पूछाय है इसका यह इसका इन सर्वाल 10 कि भी बहुत आसान कुष्चेन है दूनबर आपको अराम से मिल जाएगा रएधी कि दो इक्वैसन लगा इसमें और कुछिंण लगा है ठीक है नेक्स्ट आपे बढ़ते हैं नेक्स्ट है हाप उस्टेट कंशेंट बेसान आप 0.5 इंट इस तरह का स्टेटमें उच्छा जाएगा कि हाप अब अगर यह एप यहां पर आप जानते हैं वी इस गल्टो वी मैक्स सब्सेट कंशेंट्रेशन डिवेड़ेट बाइप प्लस तो क्या होता है सब्सेट कंशेंट्रेशन इस गल्टो के अब अगर यह इक्वेशन पूटाउन कर देंगे तो आप जानेंगे वी इस गल्टो सब्सेट कंशेंट्रेशन आपका क्या होगा जब सब्सेट कंशेंट्रेशन आपका केम का बराबर होगा दें यहां पर वही लिखा जाता है सब्सेट कंशेंट्रेशन को मेंने तुमें केम कितना है पॉइंट फाइंट्रेशन इंडू-6 मोलार क्योंकि सब्सेट कंशेंट्रेशन नहीं केम होगा और यहां पर बताया गया है सब्सेट कंशेंट्रेशन इसगल तो पॉइंट फाइव इंडू-6 मोलार कि आपका केम हो गया अब यहां पर पांचिंग है कॉम्पीडिटिव इनिवीडर का नेक्स लाइन में आप देखेंगे यहां पर कॉम्पीडिटिव इनिवीडर भी डाल दिया गया है अब सब्सेट कंशेंट्रीशन अ इसड़ेशन अ है अल्फा क्या है वान प्लास आई बाई किया है यहां पर केम है केम डैस केम डैस होगा अल्फा केम हो जाएगा ना अब अल्फा केम हो गया देखिए क्या करना है यहां पर भी दिखिए बताया गया है दा हाप मैक्सिमम विलोसिटी वास फाउंड इस सुब्सेट कंचेंट्रेशन आप 1.5 इंडिविटर पैर है यहां पर पूछा गया है क्या इंपरमेशन है और क्या पूछा गया है यहां पर बताया गया है जो के आई है कहां से मिला क्या पूछा गया है कि कंचेंट्रेशन आप आई पूछा गया है कुछ नहीं है अब देखे कैसे करेंगे यहां पर और इंपरमेशन क्या बताया गया है जब कॉंपेटिटिव इनिवीटर है उस टाइम पर सब्स्ट्रेट कंचेंट्रेशन जब हाप और मैक्सिमा फिर से वहां पर जो उस टाइम पर मतलब जो आपका केम डैस है केम डैस कैसा है केम डैस है 1.5 इंट्रेशन निकाल रखते हैं क्या देखिए आलफा इस वान प्लस आई भाई कि आई इसको आई लिखी आराम से देखिए यह रहा केम डैस आलफा इसकल टुवान प्लस आई भाई कि आई ठीक है इन्टु केम अब यहां से केम का भैलू पता है आपको यहां पर यह रहा केम यह रहा केम अल्लेडी पता है अब नो डाउन कर लिजिए फिर से हमें पता करना आई का कंसेंप्रेशन अब लिख दिए 1.5 इंट्रेशन अब यह केम निचा आ जाएगा वहां है 0.5 इंट्रेशन हों है ना 6 मोलार काट दीजी काट दीजी इसको वान प्लस आई भाई कि आई है ना अब इनिविटर का कंसेंट्रेशानी खाली निकालना है कैसे निकालेंगे 1.5 बाई पॉइंट 5 बाई पॉइंट 5 देट विल भी ठीक है 3 1 प्लस आई भाई कि आई तो आप आई भाई कि आई इसकाल दो और आई इसकाल टो टो इन्टो कि आई कि आई कितने हैं तो इंटो कि इन्टो कि आई कितना है । इंटो टो इन्टो दोन गला मैनस से बैं मोलर यहां भी लिखा जैसे कि तो टू इसबल टो 4 . 7 अब यहां पर एंसर किसमें पुछा है माईंक्रो मॉलर में फिर से देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है इसका यूनिट्स तो माइक्रो मॉलर में अब इसको माइक्रो मॉलर में करना है क्या करना है तो यह याद रखना तो यह यूट कंबर्सन भी बहुत इंपर्टेंट है की इस तरह का एक बार्द कोश्यन अगर आपको आ जाएगा प्रैक्टिस करने से यह आ जाएगा तो कैसे निकाल आगवार फिर से देखिए what we know what is given what is given information क्या given है what is given तो इसको pause करके आप खुद से try कीजिए फिर देखिए कैसे मैंने किया है what we know what is given आप हमके क्या निकालना पस एक दाप आपने बच्पन में किया है जो जानते हैं और जो आपको निकालना पड़ेगा बहुत आसानी सब कर लें नेक्स्ट क्या कोश्चन पुछा गया है सब्सक्राइब कोश्चन पुछा गया देखिए फिर से अब अल्टरनेट यर में आप देख सकते कैसे कोश्चन पुछा इस तरह का कोश्चन बनता है पुछा गया है कि आपका रिवर्सिवल एंजाइम इनिवीशन है जिसमें आपका अन कॉंपिटिटिव नॉन एक साल मतलब यह तो पिछे का हाल है अगर पीवा से कोश्चन कर ले आप देखिए फिर से कोश्चन पुछा गया है बीटी टुदाउजन ट्वेंटिफोर में और यह एक साल पहले कोश्चन पुछा गया सेम कंसेप से तो यह स्टेट्मेंट तो बिल्कुल सही है तो यह कर प्रता नॉन कोमपीटिटीव में क्या होता है जो आपका इनिवीटर जो है वह दूसरे जगा पर बाइन करता है तो यहां पर मेंसंग किया भी है कि इनिवीटर एंड सबस्टेट वाइंडिंग और इनिवीटर बाइंड एस एन आइंड डिवर्सी बिल्कुल अलग होता है नान कॉंपेटिटिव इनिविशन में यही लाइन पूछा गया था बिलकुल इस तो सब लोग बच्पन से जानते हैं कि इनिविटर और आपका सब्स्टेट करता है इसलिए आपका प्रसे क्या होता है उस अब देख सकते हैं क्या इंपोर्टेंट है नहीं है थोड़ा प्रिवेस यह कोश्चन कर लेंगे तो आइडिया आ जाएगा नेक्स्ट पूछा गया है 2022 एक्सेल में है लुचक चाहिए जाए कि नेक्स्ट के श्यांट किश्कों और यह इंपिट में रिवर्स वाइडिंग एक्सेल क्यों ऐसे ऐसे मैं आपको समझाया था कि आपका कॉम्पीट्रेटिव इनिविटर है उसमें इंजाइम के साथ सब्स्टेट और इनिविटर कॉंपीट सब् लोग जादा है इंजाने से के साथ करने का बहुत बेसिक चीज नेक्स क्या है यह केमिश्टी में पूछा गया था इस कंचेप्ट को करने के लिए आपको पहले जैसे मैंने बताया कि आपको इंजाएं के मिश्टी के बारे में आईडिया होना चाहिए बहुत अच्छी तरीक मैक्सिमाम पॉसिबल मैक्सिमाम पॉसिबल रेट अप्रोड़क फर्मेशन इस डिपेंडेंट नों के टू एनिशल कंसेंट्रेशन अप एंजाइम मैंने आपको दो इक्वेशन लिखाया था इस दो इक्वेशन में से एक एक्वेशन एही बात कहता है कि आपका जो रेट आपका पॉडक्ट फर्मेशन है यहां पर है और इस डिपेंडेंट ऑन के टू एनिशल कंसेंट्रेशन अप एंजाइंग कैसे आभ यहां पर आईए वापस यह पार्ट है इसको समझने के लिए आप यहां पर आईए थे जहां पर हमने पर ग्हारत के बार्माइब ऑसेप maximum possible rate of product formation जो velocity होगा कैसे डिपेंड करता है यहाँ पर देखिए यह k-cat is equal to v-max by total enzyme concentration है ना यह बहुत यह जहीं से देखिए तो यह k-cat ही k2 था catalysis जब product बनता है तो v-max किसके उपर depend कर रहा है k-cat और enzyme concentration के total enzyme concentration के उपर तो यहाँ पर होई तो पुछा है maximum possible rate of product formation v-max maximum rate of product formation v-max velocity कितना होगा rate of reaction depends on this k2 and initial concentration of enzyme कितना amount of enzyme present है तो यह option correct हो गया दूसरा क्या लिखा है फार low substrate concentration the rate of product formation is first order with respect to enzyme and also first order with respect to the substrate अब इसको समझते हैं इस notes में छुपाया है सब कुछ इसी के नीचे लिखा है मैंने explain नहीं किया था यहां पर दिखिए यह जो पार्थ है इसको समझने के लिए थोड़ा बहुत आपको chemical kinetics होना पड़ेगा क्योंकि enzyme kinetics तो chemical kinetics से हैं इसमें जो आपका chemical engine catalysis है जब substrate concentration is much more lower than किये तब यह follow करते हैं first order kinetics अब कैसे हुआ क्यों हुआ इसको इक्वेशन से आप अगर थोड़ा समझेंगा आराम से आ जाएगा हम जानते हैं first order मतलब concentration आप substrate के साथ uniform मतलब depends on the substrate concentration first order देखिए यह जो के हैं इसका unit भी आप अगर compare करेंगे minute inverse में आएगा देख सकते आप तो reaction जो order है पहले first order kinetics follow करता है दूसरा जीरो order kinetics follow करता है जब substrate concentration बहुत ज़्यादा है के मुकाबले तब यह जीरो order reaction होगा क्यों तब आप देखिए यह substrate concentration के उपर करता है तब डिपेंड करता है वेलो सिटी डिपेंड किसके उपर करता है पी इसकल टूपी मैक्स वेन सब्सेट concentration इस हायर देन आप किये तो इनिसियाली यह first order होगा नेक्स्ट यह जीरो order होगा इसी के बारे में statement पूछा गया है कि जब low substrate concentration तो लो आप इसको इक्वेशन चाराम से समझ सकते हैं तो आप इसको इक्वेशन चाराम से समझ सकते हैं इक्वेशन में अगर put down करेंगे तो यह बाहर निकल के आ जाएगा अब जो next question है उसको बारे में थोड़ा देखते हैं अब पुछा गया है कि आपका जो जो प्लॉट है यह भी important है जैसे मैं बोला था graph is very much important यहां पे पुछा गया है कि जो आपका competitive innovation है ना competitive innovation उसका graph बते हैं आप देखके बता सकते हैं कि भाई क्या हो रहा है यह double reciprocal plot है तो यह option correct होगा क्यूं आप अगर इनिविटर का concentration increase करेंगे तो देखिए क्या हो रहा था इनिविटर का अगर concentration increase करेंगे तो यह जो graph है यह 1 by Vemax तो same रहेगा इनिविटर का concentration increase करेंगे तो केम अलसो बढ़ेगा ठीक है दिखिए यह हो गया आपका graph तो option यह MSQ है तो option number आपका जो 3 है वो correct हो गया पर इसमें एक twist है इस बात का है कि आपको और कुछ-कुछ types of graph आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए इसके लिए आप सेजल का जो chemical calculation बाला पार्ट है इसमें मैं basically दो graph के बारे में मैं बात करोगा एक है इंसुल plot जो होता है is by B और इसके बारे y is equal to mx plus c में आप जब बिठाएंगे तो y is subset concentration by B और जो x है वो होगा subset concentration तो अगर इसी को line weaver blood plot को हम अगर थोड़ा alternate करके लिखेंगे जैसे या बोद साइड में subset concentration से हम क्या करेंगे multiply करतेंगे तो ऐसा एक equation आएगा जिसको हम अगर plot करेंगे visible to mx plus c में तो ऐसे दिखेगा ये एक plot हो गया दूसरा है ता उल्प आउगास्टी इंशन होप्ष्टी उल्फष्टी plot बोला जाता है सौट में जो होता है भी भार्स भी वाइस यह उल्टा उल्टा पूछ लेता है मैं CSR के लिए मैं बोलूँगा बहुत इंपॉर्टेंट है गेड में एक बार ही question आया तो पूछ लेगा तो यहां पर कैसा होता है यहां पर इसके बारे में थोड़ा जानकारी होना चाहिए आपके पास यह बुक है नहीं तो आप स्क्रीन ले ली जा रहा है यह पार और इस पार्ट का और इसके नीचे ग्राप भी देखें रखा है आप देख लेना थोड़ा तो उस हिसाब से अगर इसको देखेंगे तो यह यह ज इस प्लॉट को में थोड़ा बहुत आइन अंडर्सेंडिंग से प्लॉट करेंगे तो यह ऐसा कुछ दीखेगा इसका ही दूसरा अल्टरनेट वर्शन है तो यह प्लॉट तो यह ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा किसी दूसरे वीडियो में हम ग्राप को कैसे ग्राप कॉ बार में थोड़ा आइडिया देंगे आपको ठीक है चलिए नेक्स्ट कोस्चिन इस एंजिए अन इंजाम कटलेसी दे कॉंबर्शन अब 30 माइक्रो मोलर अब सब्स्टेट टो प्रोड़क्ट एट एक्सिंव एलोटिटी आइन माइक्रो मोलर पर सेकेंड एंजाम टूटल अब देखें सब यह दो तीन इक्वेशन से होगा कुछ नहीं करना आपको और आप क्या जानता है क्या डिजिकल टो भी मैक्स बहुत बढ़िया आपको पुछा गया है क्या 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 है फट्स लिग लीजिए कि वाट वी नो कि वाट इज लिवें क्या-क्या दिया है बताया गया है भाई सब्सेट सेंक्रह्न रेशन रियाक्च विलोशिटी बताए गया है नाइन मािक्रो मू आ सेकंड इंबर्स टोटल इंजनेंग कंसेंट्रेशन बताया है 30 नानो मोलार अब बताया गया है के इंग भी बताया गया है 10 माइक्रो मोलार आप दर ब्लाइंडली फालो की जब बिठा दीजा बीमाक्स निकाले पहले क्यों भी मैं निकाले दिखा रहें आपको बेज़कल टो विसली सबसेट कंसेंट्रेशन विवेड सभीं इंस तब फटा हई किएला हमें माइक्रो मोला सांब माइक्रो मुलार में दिक्कत नहीं है मैक्स सबसेट कंसेंट्रेशन है hiring टोट 6-6 वह में अब करकर도 30 कि अदि रहा आपका करना पड़ेगा 30 कि मैं कंभर्ड नहीं कर रहा है कि अब फट से क्या करेंगे केम का वैलू है आपका 10 प्लस सब्स्ट्रेट का 30 तो यह 40 इंटू 9 डिवेड़वे 30 इस गड़ी मैक्स तो यह हो गया कितना 12 इस गया वारा वह जानते हैं के कैट इस गड़ी मैक्स टूटल इंग कंसेंट्रेशन कि अब के कैट निकाल लीजिए वी मैक्स बारा टूटल इंजाइम कंसेंट्रेशन कितना है 30 नैनो मोलर आप देखिए यहां पर यूनिट कंभर्शन करना पड़ा है 30 इंड़ दोन माइनस 9 और 12 इंड़ दोन माइनस 6 तो इसका एंसर हो जाएगा 400 अब बता गया है कि भाई की कैट करेशियो बंद कालो कि कैट 400 और के होगा कितना के में है 10 दोन माइनस अब कितना निकलेगा आप देखिए अब निकलेगा यहां पर देखिए इसकी साब से ओप्शन भी दिखिए यह निकालना है तो यह इनटो फेलमा इस फार्मैट में लिके जाना है तो उपर चला घट्रेंडर 6 तो एक जीरो काट दीजी आप तो 40 इंवीं में गप्शन निकलेगा इसका एंसर होगा एंसर निकाल लिए पूज करके आप खुद ट्राइब कीजिए और इसका अल्टेनेट भी होए है आप निकाल के उस कॉमेंट बोक्स में डालिए कैसी कि आपने निकाला और एंसर आप कहा रहा है कि नहीं वाट इस गिवन वाट वी नो और पूट करके एक्विशन में आप इनका फैलो निकाल से हैं नेघ्स्ट कि आप पूछा गया है नेच्ट पूछा गया है कि जो आपका माईजली मेंटेन इक्विशन है उसका फैलो सीडी दिए प्पिर से ओही लिख दीजिए क्या जानते है ब्रीजिगल टुवीमैक्स अब तो आपको याद आ जाएगा कि एक दो प्रॉब्लम करेंगे आराम से जैसे मैंने भी बार-बार करके ही आराम से निकाला है कोई दिक्कत नहीं है यह तो जानते हैं अब बताया गया है यह पढ़िया और मज़दार चीज़ है अब बताया गया कि कि एन एंजाइम कोवें माइंकलेस मेंटेन कानेटिक सोज और रियाक्शन वेलोसिटी अफ टेन माइक्रो मोल पर मिनिट वेन दसाफ्स्टेट कंचेंटरेशन इस वाल विट्स क्या था जब सबस्टेट कंचेंटरेशन कीम का बराबर होगा तो भी इस गल टू भी मैक्स यहां पर बताया गया है टेन माइक्रो मॉल हो पर मीनिट हैं बी मैंक्स कितना होगा टू इंटु वी टू इंट्व टॉन इस फ्वेंटल ट्वन पर मीनिटि इज दू पूछा है तो सब्यूंजशल अलस आप competitive innovation को कैसे परचानेंगे P होगा competitive आप देख सकते हैं इसमें जो भी मैक्स है यह चेंज नहीं हो रहा है तो यह जो आपका P होगा competitive innovation होगा तो competitive innovation होगा और जो Q होगा यह non-competitive आप देखिए फिर से पूश्चन पूचा गया है और नेक्स्ट और देखते हैं कैसे करते हैं अब देखिए यहां पर पूचा गया है कि माइक्लेस मेंटें इक्वेशन है जहां पर थर्ती माइक्रों 45 माइक्रों मॉलार अब सब्स्टेट हैं फिर से आप ब्लाइन लिखना पहले बीज़ लुटू वीमेक्स सब्स्टेट कंसेंट्रेशन के एंप्लस एस लिख लिए अब के कैडिश कल्टों वीमेक्स बाइट टूटल एंजाइम कंसेंट्रेशन आप सब्स्टेट कंसेंट्रेशन है इस थर्ती फाइब माइक्रों मॉलर जापका वेलसिटी हैं 10 माइक्रों मॉल पर सेकेंड इंवर्स जापका केम हैं वह हैं 14 माइक्रों मॉल जो आपका केक कैट है वह हैं 500 सेकेंड इंवर्स और क्या चाहिए सब इंफोर्मेशन तो दिया है तो टूटल एमाउंट अब एंजाइम तो एंजाइम टूटल निकालना है इसका कंसेंडरेशन निकालना है बस अगा दीज़े फटा-फट तो बता गया है कि आपका जो भी इसका टूटल टू भी मैक्स तो एंट अगर निकालना है तो कैसे निकाल साथ तो एट को यहां से यहां से लिख सथा इसकाइब यहां से निकाल ला है तो किसी केशन को भी पूट कर देता है 10 into KM plus S, S क्या होगा, KM होगा आपका 14 plus 35, divided by S कर दीजे, S है 35, बस ये होगा आपका BMAX, ये ये भूनना है ना, बस होगा आपका गाहन ने, तब इसको calculate कर लीजे, क्या होगा इसका answer, ये होगा 10 by 35 into 49, तो इसका answer आएगा, 14 by 500, इसको करेंगे, तो 0.028, ने, ने, ये, सॉरी, सॉरी, ये कलती हो गया, यहाँ पर, मैंने यहाँ पर एक साथ पूट कर जा, पहले इसको समझते, ये रहा 5, 7, ने, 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 5, 7, 2, 14, तो BMAX होगा 14, मैंने यहाँ पर, इसको का पूट कर जिया था, सॉरी, तो ये रहाँ का BMAX निकला, अब क्या करेंगे, सिंपल, इसमें पूट कर दीजे, 14 by KCAT कितना है, KCAT है आपका, 500, 14 by 500 होगा, 0.028, माइक्रो मोलार, यहाँ पर क्या पूचा गया है, यहाँ पर पूचा गया है, नैनो मोलार, तो 20 नैनो मोलार, एक माइक्रो मोलार, इसके बाद नहीं और, लास्ट कोश्चन देखते हैं, यहाँ पूचा गया है, सबस्टेट कंचेंडरेशन इसकल टो 4 km, अब बताओ, कि maximum velocity, the fraction of maximum velocity will be, जो फिर से मैंने क्या किया, मैंने कोश्चन पढ़ा भी नहीं, what is given मैंने लिख लिया, फिर से put on कीजिए, what we know, V is equal to V max, सबस्टेट कंचेंडरेशन, km, प्लस सबस्टेट कंचेंडरेशन, भी क्या होगा, यहाँ पर बताया गया है, कि जो आप, तब फ्रैक्शान और मैक्सिमम हेलोसिटी, जब भी भी मैक्स निकालने के लिए बोला है, तो सबस्टेट कंचेंडरेशन और मैक्सिमम हेलोसिटी निकालने के लिए बोला है, V by V max, तो सबस्टेट कंचेंडरेशन और केंडरेशन और केंडरेशन प्लस स, पूट अन कर दीजिए, 4 km by 5, यही पूचा गया, hot fraction of maximum will be observed, तो यह रहा आपका V is equal to V max into 0.8, तो यह रहा कुछ-कुछ आपका question और question आएगा, तो हम discuss करेंगे, तब तक के लिए, thank you for watching, तो यह रहा कुछ-कुछ formula, यह रहा कुछ-कुछ question आपको आसानी से देखिए, यह 2-3 questions से आपको आराम से आ जाएगा, चलिए, देखने के लिए thank you, तब तक बने रही है, next part के लिए thank you for watching.